हेलो दोस्तों, Rajdhani English Classes में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं ट्वेल्थ बिहार बोर्ड के पद, और पद में आज हम यहाँ पर उसका लेख और पाठ और उसके प्रकार आज हम पढ़ने वाले हैं, और भी आप ट्रिक के माध्यम से, पूरे ट्रिक के माध्यम से कैसे इसको हम याद करेंगे, पूरे वीडियो बने रहिएगा। हम आपसे वादा करते हैं कि आपसे पाँच नंबर कहीं नहीं छूटेगा पूरा वीडियो देखने के बाद, ठीक है। तो चलते हैं ट्रिक देखते हैं, इसका ट्रिक क्या है। अब देखेंगे यहाँ पर पहला है कड़बक, और ये मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा लिखा गया है, और ये है भक्ति काल के कवि। अच्छा आप बताइए इसको आप याद कैसे कीजिएगा, दो दिन के बाद आप भुला सकते हैं, तो उसको याद ऐसे कर सकते हैं आप, याद रखिएगा कि कड़बक यानी हम दो या तीन आदमी अगर कहीं बात कर रहे होते हैं ना, तो ट्रिक इसका ये है कि वहां पर कोई आकर टपक जाता है, वो लड़का आकर टपक गया, कौन? मोहम्मद। क्या कौन बाबू? एक लड़का आकर टपका जिसका नाम है मोहम्मद, और जैसे ही वो टपका तो हम बोलते हैं मालिक बन रहे हो बीच में टपक के, यानी कड़बड़ करके, और कहते जल्दी भागो जायसी, और वहां से भगा दिए, तो ज़्यादा भक्ति काल में मत रहो, यानी वो भक्ति काल याद रखिएगा। इस तरह इसको हम इसको ट्रिक के माध्यम से सिर्फ याद रखेंगे। अब ध्यान दीजिएगा पद, पद जो होता है कृष्ण भक्ति काल एक है और दूसरा पद है राम भक्ति काल। तो एक आप याद कीजिएगा तो ये दोनों आपका याद हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, अगर आपसे कोई पूछेगा पद, पद क्या होता है ना, पद मतलब होता है पैर, और ऐसे हम पद का मतलब ये पैर रख रहे हैं और कुछ भी हो सकता है। तो अगर हम किसी के पद यानी पैर में गिरकर उसका क्या बन जाते हैं, दास बन जाते हैं, यानी हम इसको कह सकते हैं सूरदास। और सूरदास नाम से ही प्रचलित है कि ये भक्ति काल के थे, इसे हम बोलेंगे भक्ति काल के, राइट। आप ऐसे इसको याद कर लीजिएगा। दूसरा इसको पद को याद रखिएगा, राम भक्त थे, ये कृष्ण ने जो पहला था कृष्ण भक्ति काल का, दूसरा था राम भक्ति काल, और ये तुलसीदास के द्वारा लिखा गया, और ये भी भक्ति काल के एक लेख है, ठीक है। और इसको दोनों के एक बार यहाँ सर्वे करके देख लें और ध्यान से हम सुन लें। एक पद जो होता है कृष्ण भक्ति काल का है, और दूसरा जो पद है ये राम भक्ति काल के, या कृष्ण भक्ति काल के जो पद है यानी हम उसको बोलेंगे सूरदास, क्योंकि हम उसके पैरों में दास बन गए हैं, इसे हम बोलेंगे सूरदास, याद रखिएगा, ठीक है। दूसरा आप कृष्ण राम भक्त याद रखिएगा, तुलसीदास के द्वारा लिखा गया है। छप्पे, आपसे ये ट्रिक बड़ा शानदार है, याद है। छप्पे और छप्पे जो होता है नाभादास के द्वारा लिखा गया है, और नाभादास के द्वारा लिखा गया, ये भी एक भक्ति काल के थे। इसका ट्रिक देखिए कितना शानदार है। अब आपसे कोई पूछेगा छप्पे, याद रखिएगा दास जो होता है ना, दास, ध्यान दीजिएगा, दास जो होता है ना नहा धोआ के कहाँ चढ़ गए, छप्पड़ पर जाकर चढ़ गए, और वहां से भक्ति काल में लीन हो गए, इसे इसको बोलेगा छप्पे का मतलब नाभादास, यानी भक्ति काल के इनके कवि हम बोल सकते हैं। कवित यानी हम एक लड़का था जिसका नाम था भूषण, क्या नाम था जी? भूषण। यानी हम कहे ए भूषण, ए सुनो सुनो सुनो, ए भूषण सुनो सुनो, एक कविता तनी कहो तो या एक गाना गाओ, तो उन्होंने बोला कविता, यानी भूषण के द्वारा जो लिखा गया था वो क्या था, कविता। और वो जो थे ना एक रीति काल के काल के मतलब कवि थे। तुमलक कोलाहल कहल में, ध्यान दीजिएगा, आप इसको ध्यान दीजिएगा, कलह ध्यान दीजिएगा, जब घर में जब कोई कलह पड़ता है ना, इसको याद रखिएगा ट्रिक क्या होता है, तुमला कोलाहल कहल में जयप्रकाश नारायण के द्वारा लिखा गया और ये आधुनिक काल के कवि थे। देखिए आधुनिक, आधुनिक मतलब आप परिचित होंगे, ये नया युग को आधुनिक बोला जाता है, यानी अभी जो चल रहा है इसको आधुनिक हम बोल सकते हैं। और आधुनिक युग में लोगों के बीच, लोगों के परिवार में जो समस्या है वो बहुत ज़्यादा कलह है। हम इस तरह इसको याद कर लेंगे यहाँ पर कि तुमला कोलाहल कहल में, यानी कलह जो होता है ना, ये जब भी समाज में आता है तो हम इसको क्या कर सकते हैं, एक प्रसाद बांट करके इसको पूरा खत की तरह खत्म कर देते हैं। यानी आपके पास जब भी कोई कलह हो तो आप दूसरे को जरूर बताइए, उसका समाधान वहाँ हो सकता है। ठीक है, तो हम ये कहेंगे कि कलह, कलह मतलब होता है कि यानी कलह को हम बांट देंगे किसे, एक प्रसाद की तरह। हम याद करेंगे कि तुमला कोलाहल कहल में प्रसाद की तरह बांट देंगे, जयशंकर प्रसाद लेखक हो गए। और ये जो कलह है ये आधुनिक काल में होते, इसे आधुनिक काल के ही बोल सकते हैं। अब यहाँ देखिएगा पुत्र वियोग, पुत्र वियोग ध्यान दीजिएगा, ये सुभद्रा कुमारी चौहान के द्वारा लिखा गया था और ये भी एक आधुनिक काल के थे। और याद रखिएगा पुत्र वियोग आपसे अगर ट्रिक अगर कोई पूछेगा इसको कैसे याद कीजिएगा, तो पुत्र वियोग सुभद्रा कुमारी चौहान, यानी याद रखिएगा जब कोई बच्चा कुंवारे रहता है तो याद रखिएगा यानी सुभद्रा कुमारी चौहान, यानी कुमारी, जहाँ कुमारी हो, जहाँ कुंवार हो और वहाँ पर पुत्र वियोग ज़्यादा होता है, इसे हम इसको पुत्र वियोग बोल देंगे। उषा, उषा का मतलब समझते हैं ना, जैसे कि मान लीजिएगा उषा जो होता है ना वह सबसे अच्छा किसका होता है, तो उषा का जो पंखा होता है सबसे अच्छा होता है, बहादुर होता है, इसलिए इसको हम ट्रिक के माध्यम से याद कर लीजिएगा, सिर्फ ट्रिक तक इसको सीमित रखिएगा। आगे देखिए ध्यान से, जन जन का चेहरा एक, जन जन का चेहरा एक, यानी सबका चेहरा जब मैंने एक देखा तो मैंने कहाँ चला गया, एक मुक्ति के रास्ते पर चला गया, यानी हम बोल सकते हैं जगनन माधव मुक्ति बोध, इसको इस तरह याद कर लेंगे। दूसरा अगला देखेंगे यहाँ पर अधिनायक, यानी आप ये इसको ट्रिक से याद कर लीजिएगा। और नायक, नायक जो होता है ना, ये नायक क्या करता है, ये लोगों को सहायता देता है, यानी सहायक करता है, इससे अधिनायक का लेखक रघुवीर सहाय याद रखिएगा। प्यारे नन्हे बेटे को याद रखिएगा, प्यारे नन्हे बेटे को, तो जो प्यारा जो नन्हा बेटा होगा, छोटा होगा, तो छोटा बेटा जो होगा आपके घर पर कैसा होता है, अरे आप जो वीडियो देख रहे होंगे, आप छोटे बच्चे होंगे अपने माता पिता के, तो आप अभी तक क्या होंगे सोचिए, सोच के बताइए, आप कुंवारे होंगे। इसे याद रखिएगा, प्यारे नन्हे बेटे यानी आप अपने माता पिता के प्यारे होंगे, तो ये होंगे कुंवारे, यानी हो जाएगा विनोद कुमार शुक्ल। याद रखिएगा, इस ट्रिक के माध्यम से आप पूरा इसको याद कर लीजिएगा। और आगे देखेंगे हार जीत, हार जीत जो है ना, ध्यान दीजिएगा, हार जीत यानी हार जीत जो होता है वह कब होता है, याद रखिएगा, वो अशोक वाजपेयी, इसको किस तरह याद रखिएगा, हार जीत का लेखक आपसे कोई पूछ देगा तो ये है अशोक वाजपेयी। इसको ट्रिक देखिए इसका कितना शानदार है। यहाँ पर आपसे कोई पूछ देगा हार जीत, यानी जब जब कोई हार और जीत होता है तो वह बाज यानी बाज नहीं आता है। अपने हार जीत को कभी जीतता है तो कभी हारता है, तो उसमें लोग क्या करते हैं, गाल खेल लेते हैं। हम लोग कहते हैं कि अरे यार बाज नहीं आ रहा अपने गाल से, ऐसा बात हम बोल देते हैं। तो यानी हम उस चीज़ों में हम बोलेंगे बाज पे ही। अब देखिएगा बाज पे ही गंवार भाषा है, आप बोल देंगे बाज, यानी यार अपने बातों से यार बाज नहीं आता है, अपने ही सिर्फ जीतने का चक्कर में रहता है, ठीक है, सिर्फ गाल खेलता है, सब बोलते हैं ना बाज पे, यानी बाज नहीं आता है, यानी हार जीत कहाँ होता है, अपनी बातों से बाज ना आना, बाज पे ही इसको याद करेंगे, ठीक है। आगे देखेंगे गांव का घर है, गांव का घर, गांव का जो घर है ना, वहाँ पर आज भी ज्ञान बहुत ज़्यादा है, यानी वहाँ आज भी ज्ञान है, इसलिए याद करेंगे ज्ञानेंद्रपति, याद रखिएगा गांव का घर का लेखक। तो इस वीडियो को पूरे एक ट्रिक के माध्यम से आप दो तीन चार बार परीक्षा के पहले जरूर देख लीजिएगा, ताकि आप यहाँ से पाँच नंबर गेन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलते हैं इसको एक बार और बढ़िया से देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए कड़वक होता है, कड़वक आपसे कोई पूछ देगा कड़वक कौन लिखा था, तो ध्यान दीजिएगा, यानी जब दो तीन आदमी बात करते हो तो उसके बीच में कौन आकर बकबक कर गया, वो लड़का कौन था, मोहम्मद था। और वो जब बकबक करता है तो हम लोग बोलते हैं मालिक बनता है, जैसी जल्दी भागो, इसको इस तरह बोल देते हैं, यानी मौलिक मोहम्मद जैसी और एक भक्ति काल के थे, ठीक है। और याद रखिएगा पद जो होता है दो है हमारे कविताओं में, एक पद पहला है, एक पद एक पद दूसरा है, एक पद तीसरा है। पहला जो पद है इसमें देखा जाता है, दूसरा जो पद दिखाया जाता है ये कृष्ण भक्ति काल का है। तीसरा जो पद है आपका, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये राम भक्ति काल का है। और राम भक्ति काल का जो पद है ये तुलसीदास का लिखा गया है। और कृष्ण भक्ति काल आपका सूरदास, यानी हम अपने भक्ति काल में यानी पद चूम लेते हैं, पद पर गिर जाते हैं, दास बन जाते हैं, इसलिए हम इसको याद रखेंगे तुलसीदास या सूरदास के माध्यम से। छप्पे यानी दास नहा धोआ करके कहाँ पर चढ़ गए, छप्पड़ पर चढ़ गए, इसे हम बोलेंगे छप्पे। और ध्यान दीजिएगा एक लड़का था जिसका नाम था भूषण, उसने मुझे क्या सुनाया, एक कविता सुनाया। वो कविता किस काल का सुनाया था, रीति रिवाज से सुनाया, यानी रीति काल इसको बोल सकते हैं। आगे देखिए तुम लोग कलह कहल में जब कलह जब होता है तो उस कल, कलह को अपने घर में रखना नहीं चाहिए, उसको प्रसाद बनाकर पूरे घर में बांट देना चाहिए ताकि वो खत्म हो जाए, इसलिए इसको बोला गया कलह। और कलह कब होता है, आधुनिक काल में होना चालू हुआ, इसलिए इसको आधुनिक काल में रखा गया। पुत्र वियोग, पुत्र वियोग कब होता है, जब ध्यान दीजिएगा जब कोई कुंवारा होता है उस समय कोई अगर कुछ ऐसा कांड हो जाता है तो उसको पुत्र वियोग बोल देते हैं, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पर उषा, उषा का पंखा क्या होता है, बड़ा बहादुर चलता है, ऐसा हम ऐड नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, और इस चीज को बोलेंगे बहादुर। जन जन का चेहरा एक, और जन जन का चेहरा एक है, जब मैंने जन जन का चेहरा जब एक देख लिया तो मुझे कोई ख्वाहिश नहीं रहा, इसलिए हम बोल देंगे मुक्ति बोध इसको बोल सकते हैं। आप ऐसे आप पूरे चैप्टर को और इसके पाठ को और इसके प्रकार को आसानी से याद कर पाइएगा। पूरे आपके जो पद जो खंड है इसमें एक भक्ति काल के आया और एक आधुनिक काल के यहाँ पर कवि लोग आए, ठीक है। तो पूरे वीडियो को लाइक और शेयर पूरा दबा कीजिए और जम के शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो में।